जयपुर Delhi हाईवे स्थित नीमराना का होटल हाईवे किंग आज रविवार सुबह गोलियों की आवाज से दहल उठा। बाइक सवार दो बदमाशों ने दहशत फैलाने के लिए ताबड़तोड़ 20-25 राउंड से ज्यादा फायरिंग की और होटल के स्टाफ को फिरौती की पर्ची थमाई। गोलियों से होटल में बने शोरूम के कांच टूट गए। घटना को अंजाम देने के बाद बदमाश मौके से फरार हो गए। मामले की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। गोलीबारी की यह घटना होटल में लगे CCTV कैमरे में भी कैद हो गई है। आपको बता दें कि अलवर जिला क्राइम के लिए पूरे देश में बदनाम है। यही एक बार फिर से यह साबित हो चुका है। भिवाड़ी व नीमराना क्षेत्र में खुलेआम इस तरह की घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दे रहे हैं। Delhi Jaipur National Highway स्थित नीमराना के मोहलड़िया गांव के पास होटल हाईवे किंग में सुबह करीब छह बजे बाइक पर आए हथियारबंद बदमाशों ने ताबड़तोड़ फायरिंग की। बदमाशों ने रंगदारी के लिए फिरौती की पर्ची होटल स्टाफ को थमाई और उसके बाद खुलेआम होटल में हथियार लहराते हुए 20 से 25 से ज्यादा राउंड फायरिंग की, लेकिन इस दौरान कोई हताहत नहीं हुआ, न ही बदमाशों ने कोई लूटपाट की। जिस तरह से इस घटना को अंजाम दिया उससे एक बात साफ है कि बदमाश केवल दहशत फैलाना चाहते थे। घटना को अंजाम देने के बाद बदमाश आसानी से फरार हो गए। बदमाशों के जाने के बाद होटल स्टाफ ने मामले की सूचना पुलिस को थी। मौके पर नीमराना पुलिस के आला अधिकारी भी घटनास्थल पर पहुंचे। बहरोड कोटपूतली पुलिस अधीक्षक वंदिता राणा ने बताया कि मामले की जांच पड़ताल शुरू हो चुकी है। बदमाशों का मुख्य उद्देश्य केवल रंगदारी था, इसलिए उन्होंने कोई लूटपाट नहीं की। पुलिस CCTV कैमरा की मदद से बदमाशों की पहचान करने का प्रयास कर रही है। बदमाशों का संबंध किस गैंग से है? घटना को अंजाम देने के बाद बदमाश कहां फरार हुए? इन सब सवालों के साथ इस पूरे मामले की जांच पड़ताल के लिए टीम बना दी गई है।
मैडम क्या मामला था ये?
ये सुबह सुबह लगभग छः बजे ये होटल जो हाईवे किंग है यहाँ पर फायरिंग की सूचना मिली। इस पे हमारी जो पूरी पुलिस की टीम है वो यहाँ पर आ गई है। घटनास्थल का अवलोकन कर लिया है। अवलोकन करने के बाद अब हमारी जो टीम्स है इसमें लोगों को आइडेंटिफाई करके और दस्तयाबी के लिए पूरे तरीके से प्रयासरत है।
मैडम कुछ पता चला है कितने बंदे थे क्या था?
दो लोग आए थे, बाइक पर आए थे और उसके बाद इस प्रकार से घटना को अंजाम देके गए हैं। एक्सटॉर्शन से संबंधित मामला नज़र में आ रहा है। बाकी की जो डिटेल्स हैं वो पूरी डेवलप करने के बाद आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाएगी।